हेलो दोस्तो मीटक में आपका स्वागत है दोस्तोो आज मैं एक वीडियो आपसे सेर करना जा रहा हूँ यह वीडियो भहोती युश्फूल और यह वीडियो है आपको फेस्बुक यह Facebook का एक टूल्स जो है उसके बारे मैं आपको बताऊंगा कि उस टूल्स का क्या यूज है Facebook पे तो दोस्तो वीडियो पूरा देखिएगा क्योंकि सारे जो इसमें टिप्स हैं जो सारे जो हैं वो यूसफुल हैं तो आप वीडियो क्विट मत करिएगा और वीडियो पूरा देखिएगा दोस्तो उससे वीडियो दिखाने से पहले आप वीडियो सेयर करने से पहले मैं आपको यह बता दूँ कि जितने भी मेरे भाई हैं जितने भी मेरे दोस्त हैं वो पहली बार मेरे वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को जो नीचे एरेट किलर का दिया रहता है सब्सक्राइब वहाँ पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजियेगा और अगर नोटिफिकेशन अन करना है तो आप ए घंडी का सिंबल बन के आता है तो आप आप क्लिक करेंगे तो वो नोटिफिकेशन भी आन हो जाएगा तो दोस्तों प्लीज डोंट फॉर्गेट तो सब्सक्राइब मी और अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक भी करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ सेयर भी कर दीजेगा तो मेरे लिए अच्छा रहेगा तो दोस्तो आये चलके मैं बताता हूं कि यह फेस्बुक का जो भी टू हैं उसके बारे में सबसे पहले मैं बता दू कि इस टूल में आपको यह बता हूंगा कि कैसे सारे फ्रेंड्स को एक साथ अन फ्रेंड करेंगे जैसे होता है कि वन बाइवन आप उसको अन फ्रेंड करते हैं क्लिक करके तो इसमें इस टूल में आपको यह बता हूंगा कि कै जैसे सारे friends को एक साथ unfriend कर सकते हैं और बाकि भी और सारे feature हैं जैसे कि बहुत सारे आपके Friend Requests और पंडिंग पड़े हुए है आपको one-by-one करके उसको click करके accept करना पड़ता है तो उसके लिए भी इसमें option है कि एक साथ सारे accept कर सकते हैं एक साथ सारे friend request accept कर सकते हैं बाकी जैसे आज तक अपने account से कितने pages को like किया है तो उसको एक साथ unlike भी कर सकते हैं और और भी सारे चीजे हैं तो मैं आपको step by step बताऊँगा सबसे पहले आता है आप Google पर search कर लेंगे आता है Facebook Toolkit आप Google पर search करेंगे Facebook Toolkit तो यह दोस्तों आपको सबसे first पर ही आपको दिखाएगा Toolkit for Facebook आप कुछ नहीं करना है उस पर click करना है जब आप click करेंगे तो आपको आएगा यह Toolkit for Facebook दोस्तों यह जो Toolkit for Facebook है यह सिर्प Google Chrome ब्राउजर पर ही work करता है तो आप Google Chrome ब्राउजर पर इसको आप open करेंगे जब आप इसको open करेंगे तो Toolkit for Facebook है इसका नाम और यहां पर राइड शैड में आपको देख रहे होंगे यह blue color का button है इसमें लिखा है add to chrome तो हम इसको Chrome में add करेंगे इसी Google Chrome में add कर देंगे तो add पर जब click करेंगे तो यह add हो रहा है फिर यहां पर हम add extension कर देंगे तो यह checking हो रही है और इसके बाद add हो जाएगा अभी आपका notification आएगा आगया कि Toolkit for Facebook has been added to Chrome तो दोस्तों यह आपके Chrome web browser है Google का Chrome है उसमें आपका यह toolkit add हो चुका है तो आएए फिर हम देखते हैं इसका use क्या है तो आप देख रहे होंगे उपर right side में यहां पे PST लिख लिख रहा है light blue color का है अस्मानी color का बना हुआ है Toolkit for Facebook इस पर लिखा हुआ जब आप इस पर कर्शन लेगे जाएंगे तो कुछ नहीं करना है आप इसको जब क्लिक करेंगे तो इसमें बहुत सारे option आपको मिलेंगे यह देखिए इतने सारे feature हैं इसके अंदर और इस features मेंसे आप जो भी यूज करना चाहते हैं यूज कर सकते हैं मैं आपको पहले बता दू यह free tools for free में क्या क्या है Free में यह सब चीज़े हैं और नीचे जो premium है तो premium के लिए तो आपको purchase करना पड़ेगा यह I think बहुत ही महेंगा है बहुत expensive है तो खरिदने के आपको ज़रूद नहीं आपके जो भी normal जो भी problem है उसका solution आपको free में ही मिल जाएगा जैसे की video downloading tools है आप इसे facebook के video download कर सकते हैं और invite friends to like your page इसे friends जितने भी आपके pages हैं वो अपने friends को invite कर सकते हैं इससे इसका use करके तो like के लिए और invite friends to univet कोई भी आपका event हो उसको आप अपने friends को invite कर सकते हैं आप देख सकते हैं इसमें option है accept reject all friend request at once means आपका जो भी accept or reject है जैसे की friend request बहुत सारे pending हैं पड़ी होती है तो उसको आप accept कर सकते हैं रिजेट कर सकते हैं यहां से आप एक साथ आपको one by one नहीं करने पड़ेगा यहां पे एक साथ आप उसको click करके इस पे और आप उसको accept or reject कर सकते हैं और जो option है click all add friends button जो भी आप चाहते हैं कि बहुत सारे friends को मैं add कर लूँ अपने friend list में request भीजूँ तो इससे आप कर सकते हैं click all like buttons आप जो भी buttons आते हैं pages के उसको आप like कर सकते हैं यहां से इसका use करके click all join buttons जो भी join option आता है आप button का वहाँ पर देख रहे होंगे facebook में आप यूज करते होंगे तो देखे होंगे वहाँ पर आप उसको join कर सकते हैं बाकि premium tools में भी बहुत सारे option है जिस group transfer tools है group posting tools है group posting tools too है post on on facebook page claim as group admin message all facebook friends send stickers to all facebook friends post on like pages join multiple groups using group id send birthday wishes और बहुत सारी features ने इसमें last में suggest your friends to add another friends add all facebook friends as group member यह आपका account tools का मैं आते हूँ extract tools में extract tools में आपको मिलेगा free extract tools में आपको सिर्फ दो ही चीजी मिलेंगी free में ID extract term लेगा और extract friends ID इसमें आप friends के जो ID है उसको extract कर सकते हैं और premium की तो छोड़ी है premium महंगा होता है आपको खरिदने के जरूरत नहीं है extract group emails है आप जितने भी group के अंदर email है उसको extract कर सकते हैं group के ID को कर सकते हैं user की जो भी आपके pages को like कियें उनके उस user को आप extract कर सकते हैं extract public phone numbers of friends यहां पर देखिए एक बहुत अच्छा फीचर दिया है जो भी public friends हैं उनके आप phone number को extract कर सकते हैं extract email of friends जितनी भी आपको friends हैं उनके email ID को extract कर सकते हैं तो दोस्तों यह सारे features हैं अब आते हैं removal tools में removal tools में आपको unlike all facebook pages है जैसे कि आपने बहुत सारे अभी तक अपने account से बहुत सारे pages को like किया होगा तो उसको आप on like कर सकते हैं एक साथ बस एक click पे आई आपको सारे pages पे on like मिल जाएंगे unfriend all facebook friends देखिए दोस्तों यह सबसे अच्छा feature है unfriend all facebook friends बहुत से लोग के पास thousand, two thousand, three thousand friends हैं उनमें से उनको problem होती है करके unfriend करने के लिए तो अगर वो अपने account से clean करना चाहते हैं सारे friends तो यहां से एक click पे वो clean कर सकते हैं बस एक click करेंगे अपने अपने फ्रेंड के अंपने फ्रेंड हैं सब unfriend हो जाएंगे unfollow all facebook friends यहां पे जितने भी आपने फ्रेंड को follow किया है यहां से एक click पे unfollow कर सकते हैं एक साथ delete all comments जो भी आप comments की हैं कहीं पे वो एक साथ click करके delete कर सकते हैं unfollow all groups आप जितने भी groups को follow कियां यहां से unfollow कर सकते हैं बाकि यह तीन फीचर हैं जो main important है तो आए मैं एक करके पहला जो फीचर है unfriend all facebook friends तो मैं इसको आपको दिखाता हूँ मैंने click किया इस पे तो यह मेरा account जो है open हो गया दोस्तो यह account open होने के बाद आप जब यहां से click करेंगे तो यह list आपको मिलेगी यहां से आप remove removal tools में जाएंगे unfriend all facebook friends करेंगे जब आप इस पे click करेंगे तो यह आपका छोटा सा pop-up open हो के आएगा यहां से जब unfriend all friends पे click करेंगे तो आपके जितने भी contact हैं जैसे पहला यह अपना मतलब share करता है कि आप सच में सारे remove करना चाहते हैं आपको कई बार पुछेगा जैसे okay कर दिया फिर एक बार again confirm करेगा क्यूंकि बहुत ज़्यादा security होले चीज़े कि आप अपने account के सारे friends को फिर से okay करेंगे तो यहाँ पर आपको capture type काएगा कि आपको fill करना है इसे 9 plus 3 तो मैं यहाँ पे 12 दालता हूं यह okay करते हैं फिर से एक बार confirm करेगा all friends will be removed do you really want to do this yes okay करते हैं तो सबसे पहले क्या करेगा extract करेगा उसके बार एक एक करके friend को remove करेगा देखे आप देख रहा हूंगा right side में नीचे यह one friends removed पहले please wait extractive friend list इसने जितने आपके contact के अंदर जितने भी friend है सबको extract करेगा एक सार सबको इकठा करेगा उसके बाद one by one करके remove करेगा देख रहा हूंगे यह इसमें दो ही friends थे तो दोनों को मैंने remove कर दिया आप देख रहा हूंगे two friends remove हुआ तो दो friends remove हो गया यह था आपका friends जितनी भी है आपको एक साथ unfriend करने का option था अब आते हैं option में और बहुत सारे option है यहाँ पर जैसे कि extract tools है तो इसमें आप ID extractor लगा सकते हैं ID जितने भी आपके contact में friends हैं सबकी ID को आप access कर सकते हैं इसके use करके और account tools में मैंने आपको बताया ही कि video downloading tools है तो आप facebook के video कर सकते हैं आप देखते होंगे कि जब desktop पे computer पे आप facebook खोलते हैं कोई video होती है तो उसमें download का option नहीं होता है तो यहाँ से आप उसको download कर सकते हैं इसका use करके और invite friends to like your page यह सबसे अच्छा feature है क्योंकि कोई आप page बनाते हैं तो उसको promote करना होता है या like बढ़ानी होती है तो यहाँ से आप उसको use कर सकते है invite friends to like your page आप यहाँ से उसका use करके आपका जो भी page है वो अपने friends को like करने के लिए invite कर सकते हैं या कोई भी event हो यहाँ से आप अपने friends को send कर सकते हैं और सबसे अच्छा अच्छी feature यह है कि accept reject all friends request at all आप कोई भी आपका pending पड़ा हुआ है friend का list जो है request का तो यहाँ से आप उसको accept कर सकते हैं एक साथ एक क्लिक पे आपको सारे friend request जो है वो accept हो जाएंगे और reject हो जाएंगे यहाँ पर option आता है reject और accept का जैसे मैं अभी use करके बता रहा हूं आपको यहाँ पर देखिए accept all और reject all तो यहाँ पर जब accept करेंगे तो सारे accept हो जाएंगे reject करेंगे तो सारे reject हो जाएंगे और भी फीचर में आपको बता रहा हूं invite friends to like your page invite friends हो गया click all poke and poke back तो आप यहाँ से भी poke and poke back कर सकते हैं और click all add friends button यहाँ से भी आप देखते हैं इसका यूज click all add friend button तो यहाँ से आप friend request दिए सकते हैं तो आप यूज कर सकते हैं अगर आपको यूज करना हो तो बाकि इसमें और सारे feature हैं जैसे कि मैं आपको बता रहा हूं click all like buttons आप जितने भी pages हैं सबके like कर सकते हैं click all join buttons आप जितने भी group हैं सबमें join कर सकते हैं एक साथ तो दोस्तो यह है और removals में मैं आपको बताया कि unfriend कर सकते हैं एक साथ लाइक कर सकते हैं एक साथ unfollow कर सकते हैं एक साथ और delete all comments कर सकते हैं एक बार में सारी चीजे सारी प्रॉब्म सॉल्व हो जाएग इससे आपको दोस्तों इसमें बता दूँ जो में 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 फीचर हैं वह आपकी यूज के लिए जैसे कि accept reject all friends request हो गया invite friends to like your page हो गया यह दो चीजे हो गई click all poke and poke back हो गया और यह click all add friends button हो गया और removal tools में जाएगे इसमें बहुत ही अच्छी फीचर है unlike all facebook pages unfriend all facebook friends delete all comments and unfollow all groups तो दोस्तों आप इसको यूज करके देखिएगा अच्छा tools है और आपको अच्छा भी लगेगा क्योंकि इसमें बहुत सारी चीजे हैं आप जो चाहते हैं इससे आपको मिलेगा तो दोस्तों इस tools को आप यूज करिएगा और दोस्तों अगर यह video अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा और प्लीज सब्सक्राइब करना मत बूलिएगा सब्सक्राइब करेंगे तो मैं ऐसे ही आपको tips और tricks देता रहूंगा और अगर वीडियो को और आप अपने friends के साथ share करना चाहते हैं तो कर सकते हैं इसमें आपका sharing option आता है वीडियो आप देखेंगे तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद सुक्रिया और have a good day thank you so much for watching this video